पूरे देश भर में इस वक्त कोरोना से हालात बिगड़ते जा रहे हैं। पिछले 24 घंटों की अगर बात करें तो करीब एक लाख बत्तीस हज़ार नए केस 24 घंटे के दौरान पूरे भारत में दर्ज किए गए हैं। वहीं अगर धार की बात करें तो धार के कोविड सेंटर में आज करीब तीन लोगों की कोरोना से मौत हुई है और अगर पिछले तीन दिनों की बात करें तो आठ से दस लोगों की मौत की जो है वो सूचना है। तो ये हालात कतई ठीक नहीं कहे जा सकते हैं। कोरोना से हालात दिन पर दिन बिगड़ते जा रहे हैं और इसी को देखते हुए प्रशासन ने आज शुक्रवार शाम छः बजे से लॉकडाउन का फैसला लिया है और ये लॉकडाउन जो है वो शुक्रवार शाम छः बजे से लेकर और सोमवार की सुबह छः बजे तक जारी रहेगा, लागू रहेगा और सख्ती के साथ लागू रहेगा। इसी के साथ जो शहरी क्षेत्रों में इस लॉकडाउन की बात कही गई थी, किंतु कलेक्टर ने जो है वो निर्णय लिया है कि जिले के नगरीय क्षेत्रों के अलावा करीब 40 बड़े कस्बाई क्षेत्रों में भी ये लॉकडाउन सख्ती से प्रभावी रहेगा, क्योंकि जिस तरह से कोरोना के मरीजों की संख्या बढ़ रही है उस पर प्रशासन और सरकार सख्त फैसला लेने के लिए मजबूर है। तो आज शाम छः बजे से ये लॉकडाउन शुरू हो रहा है, जो कि सोमवार सुबह छः बजे तक जारी रहेगा, जिसको लेकर जो है वो धार शहर में फ्लैग मार्च भी निकाला जा रहा है। पूरे जिले भर के सभी एसडीएम को जो है वो निर्देशित किया गया है कि इस लॉकडाउन का सख्ती से पालन हो और कोरोना को रोकने के लिए जितने भी संभव प्रयास हो, प्रशासन उनमें कोई कसर बाकी नहीं रखे। पूरे देश भर में कोरोना से हालात बेहद खराब है, चाहे शहरी क्षेत्र हो या ग्रामीण, हर जगह कोरोना ने अपने पैर पसार दिए हैं और काफी संख्या में हर रोज कोरोना से लोगों की मौत हो रही है। कुछ इसी तरह के हालात धार में भी बिगड़ते जा रहे हैं। यहाँ पूरे जिले में लगभग 300 से ज्यादा कोरोना पॉजिटिव मरीज है और धार के जिला चिकित्सालय के कोविड सेंटर में लगातार मौतों का सिलसिला जारी है। प्रशासन के तमाम प्रयासों के बावजूद स्थिति बिगड़ती जा रही है, जिसे देखते हुए प्रशासन ने धार जिले में भी आज शाम 6 बजे से सोमवार की सुबह 6 बजे तक सख्त लॉकडाउन घोषित कर दिया है। धार में पुलिस ने लॉकडाउन को लेकर फ्लैग मार्च निकाला और लोगों को सख्ती से लॉकडाउन का पालन करने का संदेश दिया। शाम 6 बजे से पहले ही बाजार में हलचल काफी तेज हो गई थी। 6 बजे से पहले ही लोगों ने अपनी अपनी दुकानें बंद करना शुरू कर दी थी और देखते ही देखते कुछ ही देर में सारे बाजार बंद हो गए और पुलिस की गाड़ियों के सायरन बजने लगे। यह लॉकडाउन पूरे जिले भर में सोमवार की सुबह 6 बजे तक लागू रहेगा और धार शहर के साथ साथ सभी नगरीय क्षेत्रों और करीब 40 कस्बाई और ग्रामीण क्षेत्रों में भी यह सख्त लॉकडाउन घोषित किया गया है।
अपने घरों में रहें, लॉकडाउन का पालन करें।
आ, मैं यही कह रहा हूँ आपको कि हमने इसका मौत के जो केसेज होते हैं उनका मौत की ऑडिट कराई जाती है। कुछ प्रकरण ऐसे भी हैं जो ज़्यादा उम्र के कारण, कोमार्बिड के कारण, अलग अलग बीमारियों के कारण और विलंब से हॉस्पिटल में पहुँचने के कारण ही होते हैं। लगातार जब हॉस्पिटल में पहुँचते हैं उसके बाद हमारी डॉक्टरों की टीम, उनके नर्सेज और पूरी टीम उनकी सेवा में लगे हुए हैं। रेमेडीज रेमडेसिविर जो इंजेक्शन है उसके बारे में भी लोगों के परिजनों द्वारा बात लाई गई थी। हमने जो शासन के कड़े निर्देश हैं उससे भी डॉक्टर्स को और जो प्रदाय कराने वाले हैं उनको अवगत करा दिया है। रोज़ उसकी लिस्टिंग की जाती है, ड्रग इंस्पेक्टर द्वारा उसकी जांच की जा रही है। अगर कोई गलत रिकमेंड करता है या अनावश्यक इन दवाओं के उपयोग के लिए लोगों को प्रेरित करता है या अधिक दाम पे इस दवाओं को देने का प्रयास करेगा तो उनके खिलाफ विभिन्न धाराओं में प्रकरण दर्ज करके कड़ी कार्रवाई की जाएगी।
क्या हमारे कोविड सेंटर में रेमडेसिविर की पर्याप्त उपलब्धता है?
रेमडेसिविर शासकीय सप्लाई का आइटम नहीं है, लेकिन जो हमारे यहाँ पे दो तीन डीलर हैं उनके द्वारा लगातार बाहर से इसको मंगाया जा रहा है। ड्रग इंस्पेक्टर द्वारा उसको लगातार वॉच किया जा रहा है कि अनावश्यक किसी को न दिया जाए। डॉक्टर्स को ताकीद किया गया है कि आप गलत रूप से किसी को रिकमेंड न करें और अनावश्यक अगर इसका उपयोग ज़रूरी नहीं है। आ, ये बात पिछले दस दिनों में ध्यान में आई है कि जिसको ऑक्सीजन की ज़रूरत नहीं है या रेमडेसिविर इंजेक्शन की ज़रूरत नहीं है उनको ये नहीं दिया जाना चाहिए। उसके संबंध में शासन ने बड़े कड़े निर्देश जारी किए गए हैं और उस एसओपी का हम लोग पालन सुनिश्चित करा रहे हैं।
क्या अगर हालात बिगड़ते हैं तो निजी हॉस्पिटलों को अधिग्रहित किया जाएगा जिस तरह से?
निश्चित रूप से हमने पहले से ही ये पूरे प्रबंधन कर रखे हैं। जो हमारे ज़िले के तीनों अस्पताल हैं यहाँ पे उनसे दस दस सीटें हमने ले ली है कोविड पेशेंट के लिए। संजीवनी हॉस्पिटल पीथमपुर के भी तीस सीटें ली गई हैं। इसके अलावा हमने धार में पचास seater Covid centre triple C बनाया हुआ है। आज बदनावर के लिए भी हमने प्रस्ताव भेजा क्योंकि शहरी क्षेत्र में एक बदनावर ही ऐसा एरिया है जहाँ पे लगातार हमारे प्रकरण आ रहे हैं, जो कि उज्जैन, रतलाम और इंदौर से बहुत नज़दीक रहने के कारण भी है। तो हम सीसीसी कमांड सेंटर बना रहे हैं। हमारे पास एक्स्ट्रा स्टाफ आ चुका है। कल हमने बाईपैप भी मंगा लिए हैं शासन से, और चार वेंटिलेटर तो हमारे पास है ही, पांच हमको और अलाट हुए हैं। आज हमको दो एम्बुलेंसेज भी अलाट हुई हैं। तीन सभी अस्पतालों पे एक एक एम्बुलेंस ऑलरेडी मौजूद है। माननीय विधायक जी के सहयोग से हम लोगों ने एक लाइफ केयर सपोर्ट एम्बुलेंस भी यहाँ पे बनाई हुई है। तो किसी प्रकार के पैनिक की कोई आवश्यकता नहीं है।
चैनल के माध्यम से मैं अपने ज़िले के नागरिकों से अनुरोध करूंगा कि जो अगले दो दिन तक लॉकडाउन है उसमें आप पूरी तरह से सहयोग दें, अपने घरों में रहें, अति आवश्यक कार्य होने पे ही बाहर निकलें, जिससे हम इस कोरोना की चेन को ब्रेक कर सकें। और मुझे पूरी उम्मीद है कि सभी नागरिकों के सहयोग से हम इस चेक चेन को ब्रेक कर पाएंगे और आगे इस के संक्रमण से बचाव में मदद मिलेगी।
सर, नगरीय क्षेत्रों में लॉकडाउन की घोषणा की गई थी, कुछ ग्रामीण क्षेत्रों को भी चिन्हित कर।
नगरीय क्षेत्रों को लेते हुए हमने ये निर्देशित कल सभी एसडीएम्स को किया है कि जिन बड़े कस्बों में कोरोना का संक्रमण है, जहां दो चार मरीज निकले हैं, जैसे बदनावर के कोत, कानवन, बिडवाल ऐसे बड़े कस्बों में, तो हमने ज़िले के 40 कस्बे चिन्हित किए हैं। उन कस्बों के संबंध में भी अलग से 144 के आदेश जारी किए जा चुके हैं और आज पाँच छः बजे से जो लॉकडाउन लागू होगा, इन बड़े कस्बों में भी ये पूरी तरह से लागू होगा। एसडीएम ने उसके आदेश जारी कर दिए हैं और हमने संयुक्त रूप से प्रेस को भी वो सूची दे दी है, जिनमें नगरीय निकायों के साथ इन बड़े कस्बों में भी हम रोक लगा सकें और इस कोरोना संक्रमण के चेन को ब्रेक कर सकें। Thank you.